तारक महता का उल्टा दिश्मा भारत के सबसे लंबे समय तक चलने वाले टीवी शोस में से एक है जिसके चार हजार से अधिक एपिसोड्स प्रसारित हो चुके हैं शोव अभी पिट्यारपी के लिहास से मजबूत चल रहा है लेकिन शोव की कलकारों और इसके निर्माता असित कुमार मोदी के बीच लंबे समय से मनमुटाफ चल रहा है जिस कारण एक एक कर बड़े कलकार शोव का साथ छोड़ते जा रहे हैं 2023 में तारक मैता का उल्टा चुश्मा में रोशन सोडी की भूमी का निभाने वाली जैनिफर मिस्त्री ने असित मोदी और उनके दोस्त सयोगियों पर उनका यौन उत्पीडन करने और बार बार मांगने के बाद भी उनका बकाय न चुकाने का आरोप लगाये था मामला इतना बढ़ा कि जैनिफर ने मेकर से खिलाफ यौन उत्पीडन के आरोप में अफ़ायार दर्श करा थी जिसमें जैनिफर को बड़ी जीत मिली 15 फरवरी 2014 को फैसला सुनाए गिया लेकिन जैनिफर को मीडिया में इसके चर्चा न करने के हिदायत दी गई और इससे अब तक छुपाय रखा फैसली के अनुसार असीद मोदी को न केवल यौन उत्पीडन की शिकायत में दोशी पाये गिया बलकि 5 लाख रुपे के अतिरिक दंड मुवावजे के साथ जैनिफर का सभी बकाय चुकाने का भी आदेश मिला एक रिपोर्टर से फैसली के बारे में बात करती हुए जैनिफर ने कहा फैसला मेरे पक्ष में है जो मेरे दुवारा लगाये गए आरोपो के पुष्टी पुखता सबूतों के साथ करता है मामला भले ही जैनिफर के पक्ष में गया और रसीद मोदी को उनके कारियों के लिए जिम्मिदार ठहराये गया लेकिन जैनिफर फैसले से असंतुष्ट है अभिनेतरी ने खुलासा किया मामले को 15 फरवरी 2024 को वानल कर दिया किया लेकिन उन्हें अभी तक अपना भुतान और एक्स्ट्रा जुर्माने राशी नहीं प्राम्थ हुई उन्होंने ये भी कहा कि अन्ने दो आरोपियों सोहिल और जतिन को फैसले में शामिल लहे किया किया और उन्हें छोड़ दिया किया जिससे उनकी निराशा और बढ़ गई है आपको बता दे जैनिफर मिस्त्री ने 15 वर्षु तक शोव में काम करने के बाज शोव को अलविदा कह दिया था अभिनेतरी ने खुलासा किया था कि शोव में निर्माता असीत मोधी, प्रोजेक्ट हैट सोहे रमानी और एक्सेक्योटी प्रोड्यूसर जदिन बजास द्वारवने मानसिक और यौर रूप से प्रतारित किया किया था